आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है मछलियों की विशेषताओं का उल्लेख करें। आइए देखते हैं मछलियों में क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। मछलियाँ, ठीक है, मछलियाँ मछलियाँ जो होती हैं ये क्या है? जलचर प्राणी है, यानी कि जल में पाया जाता है और यह समुद्र के खारे जल में भी पाया जाता है और नदी के मीठे जल में भी पाया जाता है। ठीक है, अब हम देखते हैं इसमें क्या-क्या विशेषता होती है, क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। तो सबसे पहले तो क्या होता है कि ये कशेरुकी जंतु होता है। क्या होता है? यह एक कशेरुकी जंतु होता है और इसके शरीर पर क्या पाए जाते हैं? गलफड़े, जिन्हें गिल्स भी कहते हैं। गलफड़े पाए जाते हैं किसके लिए? श्वसन के लिए। ठीक है दोस्तों, और यदि शरीर पर अन्य अंग होते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? फिन कहते हैं। फिन कहते हैं यदि कोई अन्य अंग होते हैं जो कि कैसे होते हैं? डाली के समान होते हैं। और मछली कैसी होती है? लंबी होती है, लंबी होती है और कुछ शूंडाकार भी होती है। कैसी होती है? शूंडाकार, यानी कि शूंड के समान भी कुछ मछलियां दिखाई देती हैं। इसके अलावा इनके शरीर जो है सिर, धड़ व पूंछ में बटे होते हैं। मछली का शरीर कैसा होता है? सिर, धड़ और पूंछ के अंदर इनका शरीर बटा होता है। ठीक है, इसके अलावा यदि इसका, इसकी विशेषता देखें तो पीछे का जो किनारा होता है इनका, धड़ का किनारा, धड़ का जो किनारा होता है मछलियों का, उसे पूंछ कहा जाता है। तो दोस्तों ये हुई मछलियों की विशेषताएं। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।